जीने हमसे कमेंट करके कि पुछाए कि सर मेरे अस्कूल डॉक्मेंट में फादर नेम गलत है इसलिए मैंने सब डॉक्मेंट में फादर नेम गलत वाला ही करवा लिया है बड एससी सट्पिकेट में फादर नेम अस्कूल वाला नहीं हो पा रहा है तो रेलवे में डीबी के ट तेंथ कलास में फादर का नेम है उसी के कोडिंग आपका सारे सेटिफिकेट होनी चाहिए इससे मतलब नहीं है कि जैसे आप यहां नहीं है कि मेरा फादर का नाम गलत है फादर का नेम आपके कोडिंग गलत है लेकिन आपके टेंथ में जैसा है वही सही है और उसी के करवा कर ले जा सकते हैं यह जो कोट से अफ़ डेवित की बात है यह आपके बोट आपके रिकूटमेंट बोट जो भी और्गियाशन है उस पर डिपेंड करता है जैसे कि कुछ जो बैंक के बारे में बात कर रहा हूं एससे के बारे में बात कर रहा हूं वहां पर फस्ट कलास तो आपको यह करना ही है आपके जो recruitment board है उस पर depend करेगा तो आपको क्या करना चाहिए सबसे पहले तो आपको जीतना जल्दी हो अपने 10th के mark sheet के coding SC certificate बनवाना चाहिए उसके बाद यदि आपका जैसे कि आपने बता है कि आपके railway के DV में जो पहले से आपके SC certificate बना है तो उसी क अधार पर आपके court से first class magistrate से अपर डेविड करवाकर DV में ले जाएए तो आपको चांसे से कि आप accept कर लिये जाएगा thanks for watching this video